हेलो एवरीवन, मैं हूं सचिन और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे, जहां पे हम लोग देख रहे हैं वेबसाइट डेवलपमेंट विथ PHP। और जैसा कि हम लोग एक ब्लॉग क्रिएट कर रहे हैं with the help of PHP, और अब तक हम लोगों ने यहाँ तक बना लिया। देखिए Post हम लोग ऐड करना देखे, फिर हम लोग शो Post ऑप्शन भी हम लोग कर लिए। और आज हम लोग का काम क्या होगा कि हम लोग अगर इसमें से कोई चीज़ भी एडिट वगैरह करना होगा ना, एडिट अपडेट, वो देखने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आपको लेके चलता हूँ मेरा जो कोड एडिटर है, और कोड एडिटर में यहाँ पे मैं दिखाता हूँ कि यहाँ पे देखिए जहाँ पे एडिट वाला लिंक मैंने बनाया है वहाँ पे मैंने यहाँ पे एक पेज का एड्रेस का लिंक दिया है ना, edit post dot P H P. तो भाई edit post dot P H P नाम का एक पेज तो हम लोग को बनाना होगा, ये बना हुआ तो नहीं है। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यहाँ जाएंगे, देखिए यहाँ एडमिन में मैं क्लिक करूँगा और यहाँ पे न्यू फाइल में क्लिक करूँगा और यहाँ पे इसका नाम मैं दे दूँगा edit post dot P H P, ठीक है, और इंटर मारेंगे। अब edit dot P H P में जो लिखना है तो उसको मैं क्या करूँगा, देखिए add post dot P H P जो पेज है ना, यहाँ जाऊँगा और सारा चीज़ को मैं कॉपी करूँगा और कॉपी करने के बाद मैं आ जाऊंगा वापस edit post dot P H P में और यहाँ इसको मैं कर दूंगा पेस्ट, ठीक है। अब देखिए इसमें हम लोगों को और क्या-क्या चीज़ चाहिए वो एक बार देख लेते हैं। सबसे पहले ऊपर चलते हैं हम लोग। अभी यहाँ पे, यहाँ पे देखिए एरर सेट है, ये तो ठीक है, मगर और एक चीज़ चाहिए हम लोगों को। उसके लिए हम लोग कहाँ जाएंगे, हम लोग जाएंगे एडिट कैट पेज में, और एडिट कैट पेज में जाने के बाद में इसका ऊपर में देखिए यहाँ पे जो हम लोगों ने PHP का एक ब्लॉक बनाया था जिसमें हम लोगों ने गेट मतलब सेट है कि नहीं ये चेक करवाया था, इस चीज़ को हम लोग लेंगे और एडिट Post में आ जाएंगे और एडिट Post में आने के बाद में यहाँ पे इसको मैं पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। और एक काम करेंगे हम लोग, इसको यहाँ Post तो कर दिए है, हम्म, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए कुछ कुछ चीज़ चेंज करना पड़ेगा हम लोग को। क्या क्या चीज़ चेंज करना पड़ेगा उसके लिए ए, इसको मैं हटा देता हूँ, नहीं तो कंफ्यूजन हो जाता है कभी कभी। तो यहाँ पे देखिए क्या है हमारा नाम, जो हम लोग यहाँ पे सेट किए उसका नाम हम लोग Post आईडी दिए हैं। तो यहाँ पे हम लोग क्या कर देंगे, यहाँ पे जो कैट आईडी है इसको हम लोग कर देंगे P O S T post I D. और यहाँ पे भी हम लोग क्या लिख देंगे, यहाँ पे भी हम लोग लिख देंगे P O S T post I D. अगर Post आईडी सेट नहीं होगा, ठीक है, और Post आईडी का वैल्यू अगर नल होता है तो ये हम लोग को रीडायरेक्ट कर देगा किसमें, ये हम लोग को show post dot P H P वाला पेज में रीडायरेक्ट कर देगा, show post dot P H P वाला पेज में रीडायरेक्ट कर देगा। एल्स अगर ऐसा सेट होता है, ठीक है, तो क्या होगा कि हम लोग एक वेरिएबल बनाएंगे, P O S T post I D नाम का, और यहाँ पे हम लोग उस वैल्यू को क्या करेंगे, ग्रैब कर लेंगे यहाँ से, ठीक है। तो वैल्यू कैसे मिलेगा, Post आईडी, ओके, यहाँ तक ठीक है। बाकी ये एरर वाला है, ये तो आपको पता ही है। अब हम लोग थोड़ा से फिर नीचे जाएंगे यहाँ पे, और अब हम लोग क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे फिर हम लोग PHP का कोड ब्लॉक स्टार्ट करेंगे। यहाँ मेन से ऊपर ही कर लेते हैं या H2 के पहले कहीं पे भी करें तो कोई दिक्कत है नहीं। एक काम करते हैं, यहाँ पे फॉर्म के बाद यहाँ पे PHP का एक ब्लॉक हम लोग यहाँ बना लेते हैं। और PHP का ब्लॉक बनाने के बाद यहाँ पे देखिए करने क्या वाला हूँ मैं, यहाँ पे एक क्यूरी लेने वाला हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक वेरिएबल लूँगा और वेरिएबल के अंदर में मैं एक क्यूरी लिखूँगा। तो मैं यहाँ लिखता हूँ सेलेक्ट, और उसके बाद में यहाँ पे मैं लिख दूँगा select all from P O S T post table where ID equal to post ID, जहाँ मतलब जो हम लोग का गेट के थ्रू जो Post आईडी है ना आया है, तो वो अगर इक्वल होता है तो वहाँ से सारा वैल्यू क्या करेगा, ये लेके आएगा। ऐसा हम लोग को यहाँ पे क्यूरी बनाए हैं, अभी लिखे हैं। अब इस क्यूरी को रन भी करवाना होगा, तो इस क्यूरी को रन करवा के हम लोग क्या करेंगे, एक वेरिएबल में हम लोग स्टोर करवा लेंगे आर एस नाम का, और फिर my S Q L I query function use करके इस क्यूरी को हम लोग रन कराएंगे। तो यहाँ पे मेरे को कौन नाम का वेरिएबल चाहिए, और उसके बाद यहाँ हम लोग पास कर देंगे वो वेरिएबल जिसके अंदर में क्यूरी हमारा लिखा हुआ है, स्टोर है। फिर यहाँ पे इफ से हम लोग चेक करेंगे कि अगर ये जो हमारा आर ई एस वाला मतलब क्यूरी अच्छा से अगर एग्जीक्यूट हो जाता है तो आर ई एस में कुछ वैल्यू आएगा, ये हमको ट्रू मिलेगा। तो यहाँ पे हम लोग क्या कर देंगे, यहाँ पे फिर हम लोग उसको ग्रैब करेंगे एक वेरिएबल में, मतलब जो डाटा सब आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ मैं लिख देता हूँ my SQL I query, my SQL I query नहीं, हम लोग को फैच करवाना है ना, तो यहाँ पे हम लोग को लिखना होगा my SQL I fetch array, और यहाँ पे हम लोग लिख देंगे आर ई एस, ठीक है। तो अब वहाँ का जो भी डाटा, ये जो क्यूरी है इसके अकॉर्डिंग जो भी डाटा हम लोगों को डाटाबेस से मिलना था वो हम लोग फैच करवा लिए हैं और उसको हम लोग Post में स्टोर करवा लिए हैं। उसके बाद में अब हम लोग क्या करेंगे, देखिए मैं यहाँ जाऊँगा, अब जो आईडी मिलेगा हम लोग को, ठीक है, जो आईडी हम लोग को मिलेगा तो वो भी चाहिए हम लोग, मगर उसको हम लोग दिखाएंगे नहीं, है ना, वो तो है, ठीक है। और एक चीज़ देखिए, यहाँ जो Post फॉर्म है ना, तो यहाँ पे एक्शन जो होगा वो इस पेज में मैं नहीं परफॉर्म करने वाला हूँ, मैं उसके लिए अलग एक ठो पेज पर बनाने वाला हूँ, उसका नाम मैं रखूँगा अपडेट।
Up D A T update dot P H P नाम का एक पेज में क्रिएट करने वाला हूँ। इसीलिए यहाँ पे मैंने एक्शन में चेंज करा दिया। यहाँ से डाटा हम कहाँ जाएगा, अपडेट डॉट पी एच पी, और वहाँ पे फिर पी एच पी का कोड के थ्रू हम लोग कुछ लिखेंगे जिससे वो सारा डाटा कहाँ जाएगा, डाटाबेस में जाएगा, ठीक है। उसके बाद में फिर देखिए यहाँ पे हम लोग को क्या चाहिए, आईडी भी सेंड करना होगा। तो आप कहीं पे भी लिख सकते हैं, मैं यहीं पे लिख देता हूँ क्योंकि ये इनविजिबल पार्ट है, ये दिखेगा नहीं मगर ये रहेगा। यहाँ पे टाइप इसका इसीलिए हम लोग क्या देंगे, हिडन देंगे। और उसके बाद में यहाँ पे इसका नाम देना होगा, तो इसका नाम जो होगा वो मैं आईडी दे दे रहा हूँ। एंड then फिर यहाँ मैं दे दे रहा हूँ आपका value, V A L U E value. और इसके अंदर में फिर हमारा पी एच पी स्टार्ट होगा और यहाँ पे पी एच पी क्लोज होगा और इसको यहाँ हम लोग बंद कर देंगे। इसके अंदर में हम लोग इको लिखेंगे और फिर यहाँ पे dollar sign P O S T post square bracket, और इसको इधर बंद कर देने से ठीक रहेगा। हाँ, स्क्वायर, स्क्वायर ब्रैकेट और स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर में यहाँ पे मैं लिख दूंगा आईडी। तो यहाँ से मेरे को Post का जो आईडी है वो वैल्यू मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद में क्या करना पड़ेगा, उसके बाद इसका काम हम लोग बाद में करेंगे। पहले यहाँ से ये मेरे को चाहिए और भी बहुत जगह, तो यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करके ये अभी सेलेक्ट ऑप्शन को ऐसे ही छोड़ देते हैं और टाइटल में आ जाते हैं। टाइटल में आने के बाद में यहाँ इसको पेस्ट कर देना है और ये आईडी का जगह में सिर्फ यहाँ पे क्या लिख देंगे हम लोग, T I T L E title लिख देंगे। उसके बाद में फिर इमेज को भी अभी ऐसे ही छोड़ देते हैं और आ जाते हैं हम लोग टेक्स्ट एरिया में। अब टेक्स्ट एरिया में जाने के बाद यहाँ पे क्या करना होगा, हमको यहाँ लिखना होगा PHP, और उसके PHP क्यों लिखेंगे हम लोग यहाँ पे, क्योंकि हम लोग तो ऑलरेडी कॉपी करके रखे हैं ना। तो यहाँ जस्ट हम लोग इसको पेस्ट कर देंगे और ये जो वैल्यू है ना भाई, ये नहीं चाहिए हमको, तो इसको हटा देंगे हम लोग। और यहाँ पे ये इन्वर्टेड कॉमा नहीं चाहिए हम लोग को, तो इसको हटा देंगे। और यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ कंटेंट है, वहाँ पे शायद बॉडी लिखा है मैंने, वहाँ पे हमारा बॉडी लिखा होगा, ठीक है। अगर एरर दिखाता है तो हम लोग चेक करेंगे, नहीं तो ऐसे ही रहने देंगे, ठीक है। तो उसके बाद में फिर यहाँ पे टैग में जाएंगे हम लोग और यहाँ पे जाके फिर पेस्ट कर देंगे। तो डाटाबेस में यहाँ पे हमारा क्या नाम है भैया, टैग नाम है, तो यहाँ पे टैग लिख देंगे। उसके बाद में फिर ऑथर का इनपुट में जाएंगे, इसको पेस्ट कर देंगे और वहाँ पे भी नाम क्या है डाटाबेस वाला टेबल में ऑथर, तो यहाँ पे हम लोग लिख देंगे ऑथर, ठीक है। यहाँ तक तो हो गया। उसके बाद पहले एक बार चेक कर लेते कि क्या हो रहा है ना। तो एक बार मैं इसको रिफ़्रेश करता हूँ और रिफ़्रेश करने के बाद में अगर मैं एडिट में क्लिक करूँ तो देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है। यहाँ पे ये टाइटल लेके आ गया है और कंटेंट जो बॉडी पार्ट है वो भी आ रहा है और उसके बाद में फिर यहाँ पे टैग भी आ रहा है, सचिन भी आ रहा है, तो ये वर्क कर रहा है, ठीक है। अब यहाँ एक इमेज हम लोग को डिस्प्ले करवाना है तो वो भी करवा लेते हैं। तो वो हम लोग कैसे करवाएंगे, इमेज वाला पार्ट जो है कहाँ गया इमेज, तो इमेज वाला पार्ट में यहाँ देखिए जो हमारा टेबल है यहाँ, तो यहीं पे मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पे एक इमेज टैग ले लूँगा। उसके बाद यहाँ पे मैं लिखूँगा up L O A D S upload, उसके बाद स्लैश एंड then मैं पेस्ट कर दूंगा हमारे पास यहाँ पे जो PHP में लिखा हुआ था ये चीज़ को। यहाँ पे ये वैल्यू नहीं चाहिए हमको और यहाँ पे ये नहीं चाहिए हमको, ठीक है। अब यहाँ पे Post का जगह में क्या लिखना है हम लोग को, यहाँ पे लिख देना I M A G E image, image, I M A G E image, okay. और साथ ही साथ यहाँ पे ये अल्ट तो नहीं चाहिए मेरे को, इसको हटा देते हैं। और यहाँ पे W I D T H wide equal to यहाँ मैं दे देता हूँ हंड्रेड पिक्सल, ओके। और, और, और यहाँ पे हम लोग एक बी आर टैग ले लेते हैं, बस इतना करके अगर मैं फिर से यहाँ ले जाऊँ और एक बार इसको अगर मैं रिफ्रेश करूँ तो देखिए अब यहाँ पे इमेज भी आ रहा है हमारा, ठीक है। अब क्या करना है हम लोगों को, अब यहाँ पे देखिए ये जो हमारा कैटेगरी आ रहा है ना, तो ये क्या होगा कि हमेशा एच टी एम एल दिखाएगा। देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ, देखिए यहाँ पे कैटेगरी क्या है, जावा है, मगर जब मैं एडिट में क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पे सेलेक्टेड क्या आ रहा है, एच टी एम एल आ रहा है। लेकिन हम लोग को यहाँ पे क्या चाहिए, हम लोगों को यहाँ पे जावा चाहिए, पर्टिकुलर जो लाइन में था। तो उसके लिए क्या करना होगा, उसके लिए भी थोड़ा सा हम लोगों को लॉजिक लगाना होगा। तो हम लोग पहले यहाँ चल जाते हैं। अब वो जो लॉजिक है ना वो लगाना कहाँ होगा, वो ये ऑप्शन वाला जगह पे लगाना है यहाँ पे। और यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए मैं बता रहा हूँ अभी आप लोगों को, यहाँ पे जस्ट मैं लिखूँगा, कहाँ गया भैया, यहाँ पे इफ़ लिखूँगा मैं। पहले तो PHP का ब्लॉक स्टार्ट करेंगे हम लोग, PHP, PHP open and close कर लिए एंड then यहाँ पे मैं लिखता हूँ इफ़, और उसके बाद यहाँ मैं बोलता हूँ कि जो हमारा Post है और Post से जो हम लोग को कैट मिल रहा है, कैट में क्या मिल रहा है हम लोगों को, एक आईडी मिल रहा है, कैट आईडी, और वो आईडी अगर इक्वल होता है किसके साथ में, देखिए यहाँ पे हम लोग को जो फैच करवा रहे हैं वो मिल किस में रहा है, वो रो नाम, रो में मिल रहा है हम लोग को, ठीक है, रो। और वहाँ पे क्या लिखा हुआ है, कैट आईडी लिखा हुआ है। वहाँ पे क्या लिखा हुआ है, कैट आईडी, मतलब कैटेगरी वाला जो टेबल है हमारा, वहाँ पे कैटेगरी का जो आईडी है वहाँ पे लिखा गया है कैट आईडी। और यही अगर मिलता है हम लोगों को और एक नंबर मिलता है कैट से, तो ये दोनों अगर सेम होता है तब यहाँ वाला चीज़ होगा, अदरवाइज नहीं होगा। अब क्या होगा भाई यहाँ वाला चीज़, यहाँ पे हम लोग क्या करने वाले हैं, यहाँ पे सबसे पहले तो इसका जो यहाँ पे ना इसको मैं बंद कर देता हूँ PHP, और उसके बाद यहाँ पे PHP का टैग मैं स्टार्ट कर देता हूँ।
ठीक है, अब यहाँ पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे हम लोग एच टी एम एल लिख सकते हैं डायरेक्ट। तो यहाँ पे एच टी एम एल में एक आता है, जब भी आप सेलेक्ट किए होंगे तो आपको पता होगा कि पर्टिकुलर कोई चीज़ को अगर हम लोगों को सेलेक्टेड करवाना होता है, ये ज़रूरी नहीं है कि जो ऊपर है वही सेलेक्टेड में आएगा। अगर हम लोग यहाँ पे सेलेक्टेड लिख दे और इक्वल टू इसका वैल्यू भी हम लोग यहाँ पे सेलेक्टेड दे दे तो वही सेलेक्टेड हो जाएगा। ठीक है, इतना लिखना है। और उसके बाद में और कुछ तो दरकार है नहीं, एल्स वाला पार्ट यहाँ पे अगर हम लोग लिख दिए सेलेक्टेड हो जाएगा। हम्म, ठीक है, सेलेक्टेड रहेगा, ऐसे हम लोग यहाँ लिख दिए। तो एक बार हम लोग चेक करते हैं कि ये काम कर रहा है कि नहीं, या फिर और कुछ छूटा है कि नहीं। हम्म, यहाँ तो और ऐसा कुछ नहीं लग रहा हमको कि करना पड़ेगा। एक बार हम लोग जाते हैं सो Post में और वापस हम लोग आ जाते हैं। देखिए यहाँ उसमें करेंगे तो वो तो एच टी एम एल ही दिखाएगा क्योंकि पहले लिखा हुआ है। यहाँ अगर मैं क्लिक करता हूँ तो इस बार देखिए जावा आया, एच टी एम एल नहीं आया, मतलब हम लोग का वर्क कर रहा है। और अगर और डिटेल में अगर आप चेक करना चाहते हैं तो आप यहाँ इंस्पेक्ट में चल जाइएगा, इंस्पेक्ट खुलेगा। हाँ, ये इंस्पेक्ट खुल गया। अब यहाँ एलिमेंट दिखेगा। अभी हमको बॉडी, ये देखिए कैटेगरी दिख रहा है। उसके बाद यहाँ पे सेलेक्ट आया, ऑप्शन भी आया यहाँ पे। और देखिए यहाँ पे देखिए, देखिए अभी क्या हो रहा है कि जावा जो है ना उसका आईडी क्या है, वो आईडी मैच हो रहा है यहाँ पे। तो देखिए जावा वाला ऑप्शन में ही सेलेक्टेड वाला आ रहा हमारा। देखिए यहाँ जावा है और यहाँ पे सेलेक्टेड वाला आ रहा है। और अगर मैं आपको दिखाऊं, पीछे अगर मैं ले जाऊं, फिर पीछे ले जाऊं, और अगर मैं एच टी एम एल में अगर क्लिक करूंगा, एक बार मैं इसको काट देता हूं, यहाँ पे जाके वापस हम लोग शो Post में आ जाते हैं एंड then यहाँ एच टी एम एल वाला पार्ट में हम लोग यहाँ पे क्लिक अगर करते हैं तो अब वो जो सेलेक्टेड वाला चीज़ रहेगा वो कहाँ रहेगा, वो एच टी एम एल के सामने रहेगा। एक बार व्यू सोर्स, व्यू सोर्स में नहीं जाना था हम लोग को, राइट क्लिक और इंस्पेक्ट में जाना था। तो इंस्पेक्ट में हम लोग फिर से गए और फिर देखिए फॉर्म आया, उसके बाद ये टेबल आया और टेबल के बाद में फिर ये टी डी बॉडी आया और फिर यहाँ पे टी आर आया, फिर ये अच्छा ये कैटेगरी, हाँ ठीक है, आ गया, आ गया, आ गया, आ गया, आ गया, ये आ गया।
देखिए यहाँ पे, ठीक है, अभी देखिए सेलेक्टेड कहाँ पे है, ये वन नंबर में जहाँ एच टी एम एल है, ठीक है। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। अब इसको मैं हटा देता हूँ। अब हम लोग को क्या करना है कि यहाँ पे सारा डाटा तो आ जा रहा है। अब इस डाटा को हम लोग कहाँ ले जाएंगे, इस डाटा को हम लोग अपडेट वाला पेज में लेके जाएंगे। तो उसके लिए क्या होगा कि एक update dot P H P नाम का भी पेज बनाना होगा। मगर एक बार नीचे हम लोग चलते हैं और नीचे जाके भी हम लोग कुछ चेंजेस करना है। जैसे यहाँ पे ऐड Post जो है इसको मैं कर दूंगा अपडेट Post, और इसका जो वैल्यू है एक बार इसको फिर चेंज करना पड़ेगा, हाँ, और इसका जो वैल्यू है इसको भी मैं क्या कर दूंगा, update post, up U P up D A T update post. और then अब मैं नीचे अगर जाऊं तो देखिए यहाँ पे मेरे पास पहले से बहुत सारा कोड लिखा हुआ है, तो मैं ज़्यादा मेहनत क्यों करूं, ठीक है। मैं क्या कर रहा हूं कि मैं इसको ही यहाँ से कॉपी कर रहा हूं यहाँ तक, इसको यहाँ से हटा देते हैं, ये चीज़ हमको यहाँ नहीं चाहिए। ओके, हमको कहाँ चाहिए, एक नया हम लोग पेज बनाएंगे यहाँ पे। तो यहाँ क्लिक करते हैं और इस पेज का नाम हम लोग रख देंगे update dot P H P. और यहाँ पे हम लोग एक बार जाते हैं और फॉर्म में भी यहाँ देख लेते हैं ऊपर में कि हम लोग वहाँ चेंज किए थे ना फॉर्म में एक्शन का सामने, जी हाँ देखिए update dot P H P. तो अब update dot P H P में जाने के बाद क्या करना है, यहाँ पे इसको पेस्ट कर देना है। अब पेस्ट करने के बाद एक काम और करेंगे हम लोग। देखिए यहाँ पे जो हम लोग दिए हैं सबसे पहले कि अगर ये अपडेट Post यहाँ जो है, ये अपडेट ऐड Post जो दिखा रहा है, ये क्या होना चाहिए था, ये आपका अपडेट Post होना चाहिए। और ये क्या होना चाहिए, ये भी आपका अपडेट Post होना चाहिए। और ये भी आपका अपडेट Post होना चाहिए, वैल्यू भी। ओके, यहाँ तक। तो ये जो इफ़ ख़त्म हो रहा है, ये आपका if start हुआ और यहाँ ख़त्म हो रहा है। तो यहाँ से मैं क्या कर दूंगा, यहाँ पे एक एल्स वाला पार्ट भी दे दूंगा और यहाँ जस्ट मैं इको करा दूंगा अभी फ़िलहाल के लिए कि page not F O U N D found, ठीक है, अगर ये गेट सेट नहीं होगा तो, है ना। अब आ जाते हैं हम लोग यहाँ पे। तो यहाँ पे एक चीज़ और करना होगा कि Post कैटेगरी, Post title और इमेज नेम। तो यहाँ पे जो इमेज नेम, इसको पहले बंद कर देते हैं, इसको हम लोग नहीं चेक करवाएंगे क्योंकि इमेज नेम से हम लोग कुछ और करने वाले हैं। ये खाली रहेगा तब भी कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। क्यों? क्योंकि देखिए बंदा ज़रूरी नहीं कि इमेज अपडेट करेगा, वो पुराना फ़ोटो भी रख सकता है, कुछ और अपडेट करेगा। तो इसके लिए क्या होगा कि इमेज के लिए मेरे को यहाँ पे और एक मेरे को ऑप्शन देना होगा। तो यहाँ एक इनपुट फील्ड मैं और लूँगा, इनपुट, और टाइप इसका मैं रखूँगा hidden, H I D D E N hidden, ठीक है। इनपुट टाइप इक्वल टू यहाँ पे हम लोगों ने रख दिया हिडन।
और उसके बाद में फिर यहाँ पे क्या करना है, मेरे को इसका एक नाम देना है। तो यहाँ पे नाम मैं दे दूंगा O L D old I M A G image. और उसके बाद फिर मैं यहाँ पे दूंगा, अ, क्या करूँगा, वैल्यू। तो अब वैल्यू जो होगा यहाँ पे क्या होगा, PHP वाला कोड ओपन होगा और फिर मम्मी ये तो गलत हो रहा है, PHP वाला कोड ओपन होगा और फिर PHP वाला कोड बंद होगा। और उसके बाद में यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, यहाँ हम लोग लिखेंगे इको और उसके बाद में Post वाला वेरिएबल में हम लोग का डाटा अवेलेबल है तो यहाँ पे ये आ जाएगा। उसके बाद में यहाँ पे आ जाएगा I M A G image, ठीक है। तो यहाँ से मेरे को ये वैल्यू मिलेगा जो ऑलरेडी डाटाबेस में अवेलेबल है ना, वही वैल्यू यहाँ मिल जाएगा, ठीक है। और कुछ गड़बड़ तो नहीं है, PHP को Post image, ठीक है सारा चीज़। अब यहाँ आ जाते हैं हम लोग। अब यहाँ पे क्या करना पड़ेगा हम लोगों को, देखिए यहाँ पे हम लोग जाएंगे तो ये तो वैलिडेट कर रहा है इतना चीज़ को, बस इतनी चीज़ को वैलिडेट करवाते हैं। अगर वैलिडेट ठीक से नहीं होता तो add post dot P H P वाला पेज में मेरे को लेके जाएगा। तो ऐड Post वाला मैं क्यों लेके जाएगा भाई, ये मेरे को कहाँ ले जाना चाहिए, एडिट Post, एडिट Post में जाएंगे हम लोग, नहीं तो एडिट Post में जाएंगे तो सेट नहीं रहेगा। इसको हम लोग वापस कहाँ भेज देते हैं, ऐड Post में ही भेज देते हैं, ठीक है। और उसके बाद में फिर एल्स वाला पार्ट में भी हम लोग आ गए। तो यहाँ पे देखिए मेरे को आईडी भी ग्रैब करना है, तो यहाँ पे मैं आईडी इक्वल टू और उसके बाद में dollar P O S T post square bracket और यहाँ पे मैं लिख दूंगा आईडी, तो यहाँ से मेरे को आईडी मिल जाएगा, ठीक है। अब उसके बाद में बाकी सारा चीज़ तो यहाँ पे हम लोग ऐड के समय देखे थे कैसे मिलेगा, मगर इसमें देखिए चेंजेस कहाँ आ जाएगा, यहाँ से थोड़ा सा हम लोग को चेंज करना पड़ेगा। ये जो इमेज का पार्ट है ना, यहाँ से मैं इसको तोड़ दूंगा और यहाँ पे मैं क्या बोलूँगा, if bracket के अंदर, और ब्रैकेट के अंदर मैं बोलूँगा अगर नॉट, ये आ जाएगा आपका not M T E M, अगर एम टी नहीं होता है, क्या एम टी नहीं होता है, ये जो आपका इमेज नेम है आई, ये इमेज नेम, तब आगे का ये काम होगा। यहाँ पे आगे का काम क्या होगा, एक एक चीज़ मैं लेते जा रहा हूँ। देखिए आगे का काम क्या होगा, ये वाला उसके बाद में फिर क्या होगा, ये वाला लाइन भी होगा। मैं देखिए समझा इसलिए नहीं रहा हूँ कि at the time of adding post in into the database मैंने सारा चीज़ समझाया था, ठीक है। तो ये सारा चीज़ खाली अभी मैं बता रहा हूँ कि ये कब होगा वो मैं दिखा रहा हूँ आपको। ये सारा चीज़ तब होगा जब मेरा पर्टिकुलर कोई आदमी अगर कोई बंदा अगर इमेज सेलेक्ट किया होगा तभी होगा, इमेज अगर सेलेक्ट नहीं किया तो ओल्ड वाला फाइल हम लोग का जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ तक ये हो गया। उसके बाद में फिर ये भी होगा सारा चीज़, ये जो है यहाँ पे एक काट देते हैं हम लोग, इसको मैं अंदर ले जाता हूँ, ठीक है। और फिर यहाँ पे इफ़ भी बंद कराना होगा हम लोग को, इसको बंद करा देंगे। और फिर यहाँ पे एल्स वाला पार्ट हम लोग लिख देंगे। अब एल्स वाला पार्ट में हम लोग वो एरर वाला पार्ट को डिस्प्ले करवाना है हम लोग। यहाँ पे देखिए एरर वाला पार्ट मतलब ये जो एल्स वाला था इसको यहाँ से अगर हम लोग हटा देते हैं और ये वाला एल्स जो है ये आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है ना। ऐड Post में ले जा रहा है हम लोग को, इसको एडिट Post में ले जाने, अभी फ़िलहाल ऐड Post में रहने देते, बाद की बात देखा जाएगा। यहाँ तक हो गया। उसके बाद में फिर ये बंद हुआ, फिर ये क्या है, हाँ देखिए ये वाला चीज़ यहाँ पे अगर इमेज कोई बंदा सेलेक्ट ही नहीं करता है तो क्या होगा, तो यहाँ पे आपका एल्स वाला पार्ट ही स्टार्ट होगा और उसके बाद में फिर एल्स वाला पार्ट में सारा काम होगा। अब यहाँ पे एल्स वाला पार्ट में क्या करवाएंगे हम लोग, देखिए ये जो एल्स वाला पार्ट में है यहाँ पे हम लोग फिर से एक वेरिएबल लेते हैं ऐसे करके न्यू इमेज न्यू नेम, और न्यू नेम वाला जो वेरिएबल है इसके अंदर में अब हमारा वैल्यू चेंज हो जाएगा। देखिए हम कुछ और वैल्यू लेके जाएंगे, कौन सा वैल्यू लेके जाएंगे हम लोग, Post ब्रैकेट और उसके बाद में वहाँ पे क्या लिखा हुआ था, ओल्ड इमेज लिखा हुआ था। मैं आपको दिखा दूंगा अभी। वहाँ पे देखिए दो इमेज का वैल्यू मिलेगा। जब कोई बंदा इमेज को सेलेक्ट करेगा ना तो देखिए एक हमारा ये फाइल थ्रू से मिलेगा। अगर मान लीजिए कोई सेलेक्ट ही नहीं करता है तो बाय डिफ़ॉल्ट ये जो था हमारा, जिसका नाम हम लोग दिए हैं, कहाँ पे नाम दिए देखिए, हाँ ऊपर में देखिए हिडन टाइप और ओल्ड इमेज, इसमें हमारा पुराना वाला इमेज का जो वैल्यू होगा वो आ रहा है।
ठीक है ना, तो ये मिल जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग उस तरह से कंडीशन दे दिए कि कोई सेलेक्ट करता है तो फिर उस प्रकार से करिए और नहीं तो फिर इस प्रकार से करिए। और साथ ही साथ और एक काम हम लोग करेंगे यहाँ पे कि वो जो वेरिएबल हम लोग लिए हैं इमेज नेम ने न्यू नेम नाम का, उसको ऊपर में एक बार हम लोग डिक्लेयर कर लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे मैं डिक्लेयर कर ले रहा हूँ ऐसे न्यू नेम इक्वल टू, इसको हम लोग खाली रखते फिलहाल, ठीक है ना। तो अभी मैं फिर समझा दे रहा हूँ, देखिए वही चीज़ है कि इमेज अगर कोई सेलेक्ट करता है नया इमेज तो फिर इफ़ वाला अंदर का कोड चलेगा, और इफ़ वाला अंदर का कोड चलेगा तो देखिए यहाँ पे जो नया नाम है ये न्यू नेम में ये वाला वैल्यू इंस्टलाइज होगा, और जो फोल्डर है उसमें एक नया फ़ोटो भी अपलोड हो जाएगा। और मान लीजिए कि कोई अगर सेलेक्ट ही नहीं करता है तो क्या होगा कि न्यू नेम में क्या हो जाएगा, ये वैल्यू आ जाएगा, ओल्ड नेम वाला वैल्यू आएगा, ठीक है। और उसके बाद में फिर सारा चीज़ वैसे ही होगा। देखिए ये इंसर्ट वाला क्यूरी जो है यहाँ पे हटा देंगे हम लोग, और यहाँ पे हमारा अपडेट वाला क्यूरी चलेगा। एक बार नीचे मैं देखता हूँ कि कहीं ज़्यादा कम ब्रैकेट हुआ होगा। जी हाँ, यहाँ पे कम ब्रैकेट है, तो इसको हम लोग ठीक कर लेंगे। पहले यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं कि यहाँ ये वाला चीज़ को हम लोग अपडेट लिख देते हैं पहले तो, U P up D up D A T update query, और यहाँ पे हम लोग चलाएंगे अपडेट क्यूरी। तो अपडेट क्यूरी क्या होगा, यहाँ पे हम लोग को लिखना होगा अपडेट, उसके बाद में क्या लिखते हैं हम लोग, अपडेट के बाद में Post, Post के बाद में फिर क्या हो जाएगा एस ई टी सेट, उसके बाद में क्या आएगा, कैट आएगा, ये ब्रैकेट यहाँ से हट जाएगा, और then cat के बाद यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग, इक्वल टू इन्वर्टेड कॉमा, और यहाँ पे वेरिएबल क्या होगा, सी ए टी कैट ऊपर में है नाम, उसके बाद में फिर टाइटल, फिर इक्वल टू, फिर यहाँ सिंगल इन्वर्टेड कॉमा, यहाँ पे डॉलर साइन, उसके बाद T I T L L L E, ठीक है। उसके बाद में फिर बॉडी, उसके बाद में फिर यहाँ जाएंगे हम लोग, यहाँ पे डॉलर साइन और फिर लिखा हुआ है ऊपर में बॉडी वाला वेरिएबल, उसको लिख देंगे, फिर इमेज वाला, फिर यहाँ जाएंगे और इमेज के लिए हम लोग क्या वेरिएबल लिए, dollar sign new underscore I M A G image, फिर से यहाँ पे जाके मैं इसको वर्ड वेब कर देता हूँ, ठीक है। अब ये नीचे आ गया, और फिर यहाँ पे author equal to and then यहाँ पे हम लोग फिर dollar sign A U T H O R O R वाला वेरिएबल है ऊपर में, उसको ले लिए। फिर यहाँ पे टैग, यहाँ पे हम लोग गए, फिर डॉलर साइन और T A G S tag, सारा चीज़ हो गया। यहाँ पे ये चीज़ हमको नहीं चाहिए, ये जो वैल्यूज़ यहाँ पे था, ठीक है, यो यो ये सब ठीक हो गया। उसके बाद हमको क्या देना है, कंडीशन। तो यहाँ हम लोग लिखेंगे वेयर आईडी इक्वल टू और फिर यहाँ पे हम लोग डॉलर आईडी दे देंगे। देखिए ये डॉलर आईडी कहाँ है, ऊपर में सारा वेरिएबल देखिए है, देखिए डॉलर आईडी, फिर cat, title, body, tag, author, new name, ठीक है, वही सारा चीज़ हम लोग यहाँ पे लिख दिए। ओके, अब क्या होगा कि ये अगर हमारा जो चलेगा ठीक है, वो तो हम लोग देख लेंगे, मगर अभी हम लोग को पहले तो ये जो एरर आ रहा है, मतलब एक ब्रैकेट जो हम लोग का ज़्यादा है उसको पहले सॉल्व कर लेते हैं ना। ये एल्स पार्ट आए, एल्स पार्ट के बाद में एक है, फिर यहाँ पे ये एक एक्स्ट्रा लग रहा है मेरे को, इसको हटा देंगे अगर हम लोग तो देखिए ठीक हो गया, ठीक है। और यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, ये जो ऐड Post में लेके जा रहा है यहाँ हम लोग लिख देंगे S H O W show post, और यहाँ पे भी हम लोग लिख देंगे S H O W show post, और यहाँ पे भी चेंज करना होगा, यहाँ हम लोग कर देंगे अप डेट, ठीक है। तो I think सारा चीज़ तो ओके है, अगर सब चीज़ ओके रहा तो एरर नहीं दिखाएगा और काम हो जाएगा, नहीं तो ये हम लोग का काम बढ़ाएगा, कोई बात नहीं है। एक बार चेक करने में क्या जाता है, तो यहाँ तक तो सब ठीक दिख रहा है। चलिए एक बार चेक करते हैं हम लोग। तो अब वापस मैं यहाँ लेके चल जाता हूँ आपको, और ऐड Post में गए हम लोग, फिर शो Post में गए हम लोग। शो Post में आप देखिए यहाँ जावा में जाता हूँ मैं और यहाँ एडिट में क्लिक करता हूँ और यहाँ पे स्कैनर क्लास जो है इसको मैं चेंज करता हूँ और मैं यहाँ पे लिख देता हूँ math C L A S S class, और एक बार मैं अपडेट Post में क्लिक करता हूँ। तो अपडेट Post में मेरे को एरर देखने को मिल रहा है, बहुत बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं है। एरर क्यों देखने को मिल रहा है, क्योंकि ये तुरंत हम लोग को समझ में आ गया, इसीलिए बहुत बढ़िया। क्योंकि यहाँ पे हम लोग को डीबी चाहिए, क्योंकि यहाँ हेडर हेडर फाइल हम लोग इंक्लूड नहीं किए ना, हम लोग को क्या करना पड़ेगा यहाँ पे, यहाँ पे हम लोगों को डीबी वाला जो क्लास फाइल है हमारा उसको यहाँ इंक्लूड करना होगा। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ इंक्लूड वंस, और उसके बाद यहाँ पे मैं लिख देता हूँ D B dot P H P, और उसके बाद यहाँ पे कॉमा। ऐसा करने के बाद अगर वापस हम लोग यहाँ चलते हैं और इसी को अगर मैं रिफ़्रेश करूँ और यहाँ कंटिन्यू में क्लिक करूँ तो देखिए ऐड सक्सेसफुली वाला मैसेज दिखा रहा है, और साथ ही साथ देखिए यहाँ पे हमारा अपडेटेड हो गया है, मैथ क्लास दिखा रहा है। लेकिन लेकिन हम लोग प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं। हम लोग क्या प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, यहाँ पे जो इमेज है वो गायब हो गया। देखिए देखिए एरर यहाँ पे है, यहाँ पे न्यू नेम लिखना था तो यहाँ मैंने न्यू इमेज लिख दिया था। तो यहाँ पे न्यू नेम अगर हम लोग कर देते हैं और वापस अगर हम लोग यहाँ जाते हैं और एक बार अभी हम लोग इसको रिफ़्रेश करते हैं तो रिफ़्रेश करने पे एक चीज़ है कि देखिए अभी हमारा इमेज यहाँ पे गायब हो गया है, ठीक है ना। तो इसीलिए हम लोग को एक इमेज पहले तो एडिट करना होगा। तो यहाँ पे चूज़ फाइल में मैं जा रहा हूँ और यहाँ पे कुछ भी एक इमेज मैं लेता हूँ, ओपन करता हूँ एंड then update में मैं क्लिक कर देता हूँ। तो देखिए अब इमेज अपडेट हो गया मेरा ये वाला भी, और इसका भी इमेज मैं अपडेट कर देता हूँ। देखिए इमेज अपडेट हो गया। अब मैं फिर से दिखाता हूँ, जैसे एडिट में हम लोग गए और अभी इमेज मैं नहीं अपडेट कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे ये जावा जो है इसको मैं पाइथन विथ जी कर दे रहा हूँ, ठीक है। और वापस हम लोग यहाँ जाते हैं और अपडेट Post में क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे देखिए पाइथन विद जी हो गया है और हमारा इमेज भी बरकरार है। यहाँ पे पिछले बार जैसे इमेज गायब हो गया था वैसा कुछ नहीं हो रहा है, ठीक है। तो I hope कि आप सबको समझ में आया होगा, और अगर ये वीडियो मेरा अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।